चेयरमैन PTI 5 साल के लिए नाअहल करार। NA 45 quorum की नशिस्त से डी सीट कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने आर्टिकल 63(1)(h) के तहत नाअहल करार दिया। नोटिफिकेशन जारी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक चेयरमैन PTI corrupt practices के मुर्तकिब पाए गए। फैसले के बाद वो 5 साल तक इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। तोशाखाना केस में चेयरमैन PTI को 3 साल कैद और 1 लाख जुर्माना किया गया। तहरीक इंसाफ ने पार्टी चेयरमैन को ताहयात चेयरमैन बना दिया। PTI core committee इजलास ने मुत्तफिका तौर पर करारदाद मंजूर कर ली।
जितने ये तोशा खाना में तोहफे पड़े हैं करोड़ों रुपए के, वो इंशाल्लाह मैंने नीलाम करने का मैं ऐलान कर रहा हूँ। उनको नीलाम करके मगर कहाँ जाएंगे? यतीम बच्चों और बच्चियों के इदारों में, और कहीं नहीं खर्च होगा।
आज सदर को असम्बली तोड़ने की समरी भेज दूंगा, खुदा जानता है फिर किसने आना है। चाहते हैं जितनी जल्दी हो सके मुल्क में इंतखाबात हों। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं दूसरों को चोर डाकू कहने वाला आज खुद जेल में है। बुरे वक्त से डरना चाहिए। चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी मकाफाती अमल है। चोर डाकू के बयानिए ने हर तरफ तबाही मचा दी। शुक्र है रियासत बच गई, वरना पेट्रोल पंप्स, दवाओं की दुकानों पर लाइनें लगी होती। PBA, APNS और CPNE के वफ्द से मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए ये भी कहा, IMF ने पाकिस्तान के लिए सब्सिडी का दरवाजा बंद कर दिया, सर जोड़कर बैठना होगा, रियासत को बचाना है या नहीं। वज़ीर आज़म का तोशाखाना के तहाइफ नीलाम करने का ऐलान। नीलामी से मिलने वाली रकम यतीम बच्चों के इदारों को दी जाएगी।
हुकूमत के दिन खत्म, कौन होगा निगरान वज़ीर आज़म? अबूरी वज़ीर आज़म के लिए अभी तक कोई हतमी फैसला ना हो सका। वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर में किसी नाम पर इत्तेफाक न हुआ। दोनों किसी नाम पर मुत्तफिक न हुए तो मामला पार्लिमानी कमेटी में जाएगा। अगर पार्लिमानी कमेटी भी किसी नतीजे पर ना पहुंची तो मामला इलेक्शन कमीशन की कोर्ट में होगा। कौमी असम्बली की तहलील में एक दिन बाकी। 15वीं कौमी असम्बली ने एक सदर, दो वज़ीर आज़म, दो स्पीकर मुंतखब किए। अदम एतमाद के जरिए कौमी असम्बली ने एक वज़ीर आज़म को हटाया। कौमी असम्बली ने शहबाज शरीफ दौर में नए रिकॉर्ड भी बनाए। तेज तरीन कानून साजी की गई। असम्बली जाते जाते भी धड़ाधड़ कानून मंजूर करती रही। कई बिलों की मंजूरी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज अलविदाई खिताब करेंगे। वफाकी काबीना का आखिरी इजलास भी तलब कर लिया गया। वफाकी काबीना इजलास में फोटो सेशन भी होगा।
निगरान वजीर आजम के लिए अभी तक वजीर आजम से मुशावरत नहीं हुई। अपोजिशन लीडर राजा रियाज का कहना है कि साथियों के मशवरे से 3 नाम फाइनल कर लिए, आज शहबाज शरीफ को दिए जाएंगे। सहाफी ने पूछा, निगरान वजीर आजम के लिए किसी जज या ब्यूरोक्रेट का नाम दिया? राजा रियाज ने जवाब दिया कि निगरान वजीर आजम पाकिस्तानी ही होगा।
आम इंतखाबात के बर वक्त इनेकाद पर बड़ा सवालिया निशान। नई मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियां कब तक होंगी? इलेक्शन कमीशन आज भी कोई फैसला न कर सका। इलेक्शन कमीशन का बुलाया गया इजलास न हुआ। लॉ विंग की तरफ से मरदमशुमारी से मुतालिक आईनी अमूर पर काम जारी। इलेक्शन कमीशन का इजलास सुबह दोबारा होने का इम्कान। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है 2023 इलेक्शन का साल नहीं, आइन के मुताबिक मरदमशुमारी के बाद हल्का बंदियां जरूरी हैं। हल्का बंदियों में 120 दिन लगते हैं। इलेक्शन मुलतवी नहीं होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा इलेक्शन में 1-2 माह की ताखीर हो सकती है। इलेक्शन कमीशन को 1-2 माह ताखीर का इख्तियार है, मगर इससे ज्यादा ताखीर नहीं होगी।
2 से 3 दिन में इंतखाबी मुहिम का आगाज करेंगे। पीपल्स पार्टी कभी इलेक्शन से खौफजदा नहीं हुई, ना ही पीछे हटी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है, हमारे कारकुनान हर वक्त इंतखाबात के लिए तैयार रहते हैं। हुकूमती मसरूफियात से फारिग होते ही कारकुनों के दरमियान होगा, मिलकर इंतखाबी मुहिम शुरू करेंगे। 18वीं तरमीम पर डाका डाला गया। साकिब निसार और चेयरमैन PTI ने अस्पतालों चेयरमैन PTI ने सजा के खिलाफ अपील दायर कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा। मरकजी अपील के फैसले तक जमानत भी मांग ली। मौकफ अपनाया, ट्रायल कोर्ट का फैसला खिलाफ कानून है। रजिस्ट्रार ऑफिस ने अपील को नंबर लगा दिया। सो चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच केस सुनेगा।
आज हमारी हुकूमत खत्म हो जाएगी। आईनी तकाजे पूरे करते हुए इख्तिदार निगरान हुकूमत के हवाले कर देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का GHQ में खिताब। कहा, आर्मी चीफ ने ओहदा संभालते ही मुझे मुल्क की तरक्की का प्रोग्राम दिया। वो वक्त जल्द आएगा जब पाकिस्तान कर्जों से जान छुड़ाकर अपने कदमों पर खड़ा होगा। इस्लामाबाद में किसानों के हवाले से तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि IMF programme ना होता तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता। शराइत बहुत सख्त और कड़ी हैं। ज़र मुबादला के ज़खायर मुसलसल कम हो रहे हैं।
PTI दौर में 3 अरब डॉलर का कर्ज, नैब को तहकीकात का हुक्म। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास, 628 अफराद के खिलाफ नैब को तहकीकात मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया गया। रुकन कमेटी सलीम मांडवीवाला ने कहा, कर्ज डॉलर में दिया गया जो मुल्क से बाहर गया। क्या इस वक्त मुल्क की सूरत हाल ऐसी थी हम 4 अरब डॉलर बाहर भेज सकते थे?
नवाबशाह ट्रेन हादसे के बाद एक्शन। पाकिस्तान रेलवे के 6 अफसरान और मुलाजमीन मुअत्तल। मुअत्तल होने वालों में ग्रेड 18 के 2 अफसर भी शामिल। वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक का कहना है, रेलवे ट्रैक का टुकड़ा खराब था, इंजन के 12 में से 2 पहिए भी खराब थे, उन्हें तब्दील नहीं किया गया, उसी को चलाया गया। कोटरी से रोहड़ी तक ट्रैक दर्द सर बन चुका है। तखरीब कारी का अंसर मुस्तरद कर दिया।
इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर के बाद गाजी यूनिवर्सिटी DG Khan में भी हिरासगी का केस। तालिबा का वीडियो पैगाम सामने आने पर थाना गुदाई में 3 नामजद मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। यूनिवर्सिटी ने 2 प्रोफेसर्स डॉक्टर जफर वजीर और डॉक्टर खालिद महमूद को मुअत्तल कर रखा है। उधर साबिक VC Islamia university Bahawalpur anti corruption में तलब। तर्जुमान एंटी करप्शन के मुताबिक अतहर महबूब पर इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल और करप्शन के इल्जामात हैं।
पेट्रोल के बाद पानी का रेट भी शहरियों के होश उड़ा गया। वासा ने पानी बिलों में 150 से 200% तक इजाफा कर दिया। 7 मरले के घर का बिल 550 से 1500 रुपए माहवार हो गया। 10 मरले के घर का बिल 650 से 1800 और एक कनाल का बिल 1300 3000 तक हो गया। पानी के बिलों में इजाफा सीवरेज की मद में किया गया। MD वासा के मुताबिक पंजाब हुकूमत की मंजूरी से पानी के बिलों में इजाफा किया।
बंदूक, गाली और बदतमीजी नून लीग का कल्चर नहीं। नौजवानों के हाथों में कलम, लैपटॉप देंगे। मरियम नवाज का यूथ फेडरेशन की तंजीमी नौ के इजलास से खिताब। कहा, नून लीग की मकबूलियत में नौजवानों का कलीदी किरदार है। हम पर लाजिम है कि वो नौजवानों को अच्छा मुस्तकबिल दें। नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को फिर तरक्की की राह पर डालेंगे।
चेयरमैन PTI के वकील नईम हैदर पंजोथा की FIA में पेशी, 7.5 घंटे से ज़ायद तहकीकात। FIA ने वकील नईम हैदर को गिरफ्तार नहीं किया। जज की फेसबुक पोस्ट के हवाले से पूछताछ। FIA ने वकील ख्वाजा हारिस को भी इसी केस में आज बुला लिया।
सखर में SIUT के इफ्तिताही तकरीब। अस्पताल 70 डायलिसिस मशीनों के साथ 170 बिस्तरों पर मुश्तमिल है। वफाकी वज़ीर खुर्शीद शाह ने अपने खिताब में कहा, हुकूमत सिंध ने सेहत के मैदान में बेमिसाल खिदमत दी। सखर का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी मुकम्मल होने के करीब है। वज़ीर सेहत कादिर पटेल बोले, दीगर सूबे सेहत में सिंध से 50% पीछे हैं। बहुत थोड़े वक्त में टारगेट मुकम्मल किए। वज़ीर सिंध मुराद अली शाह बोले, बिलावल भुट्टो ने सूबे की तरक्की के लिए दिन रात मेहनत की।
हम कायदे आज़म के पाकिस्तान में आए थे, भुट्टो के पाकिस्तान में धकेल दिया गया। वो कौन से सौदागर हैं जिन्होंने मुल्क का सौदा किया? MQM convener Khalid Maqbool Siddiqui का कहना है कि मुल्क को बचाना आपकी जिम्मेदारी है। मुल्क को आगे लेकर जाने के लिए फैसला कुन जिद्दोजहद करना होगी।
पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के 23 अफसरों की ग्रेड 21 में तरक्की, 12 अफसरों की ग्रेड 20 में तरक्की। तरक्की पाने वालों में असफर मंजूर, सुवैरा समद, नशीता मरियम, अंबर अली खान, आगा वासिफ, इब्रार अहमद शामिल। काजिम हुसैन, हैदर इकबाल, नासिर इकबाल, नूरुल अमीन मेंगल, इमरान सिकंदर की भी ग्रेड 21 में तरक्की। सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड की 12 पुलिस अफसरों को ग्रेड 21 में तरक्की देने की सिफारिश।
गली गली सब्ज हलाली परचमों की बहार। मुल्क भर में योम आज़ादी की तैयारियां भरपूर तरीके से जारी। लाहौर, रावलपिंडी और कराची समेत हर शहर में स्टॉल सज गए। बड़ों के साथ बच्चों का जोश और जज्बा देखने वाला। मज़ार कायद की तज़ीन और आराइश और मुरम्मत का काम जारी। मकबरे के गुंबद, चांदी के जालियों और फानूस की सफाई कर दी गई। मरकजी दरवाजों के रंग रोगन का काम जारी।
जश्न आज़ादी पर बाजा बजाने और फरोख्त पर पाबंदी आयद। कराची की मलीर कोर्ट ने फैसला सुना दिया। SHO शराफी गोठ और सचल को बाजे बजाने और बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जश्न आज़ादी के मौके पर बाजे बनाकर आवाम को परेशान किया जाता है।
एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में आज पाक भारत टाकरा होगा। पाकिस्तान अपने ग्रुप में 5 पॉइंट्स के साथ चौथे नंबर पर मौजूद। मैच जीतने या बराबर करने पर पाकिस्तान सेमीफाइनल में पहुंच जाएगा।